दुनिया में करीब सो करोड हिंडू हैं और मुस्ती लोग ये समझते हैं कि पूजा पाथ मंदिर जाना ही इसका मूल आधार है। दूसरे धरम के लोग भी इसके बारे में यही समझते हैं पर जो असली हिंदू होगा ना असली सनातनी होगा जो इसकी साइंस को जानता होगा वो ऐसा बिल्कुल नहीं कहेगा इसकी साइंस क्या है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा इसकी साइंस इतनी गहरी है कि दुनिया भर के बड़े बड़े क्वांटम फिजिसिस्ट मौडर्न साइंटिस्ट ने हिंदूइजम के वेद उपनिशत पड़े हैं अध्यन किया है जिसमें अलबर्ट आइंस्टाइन से लेके नील्स भोर, एर्विन्स क्रॉंडिंगर, वार् अधने धर्मा, धर्मा का मतलब यहाँ पे रिलिजन से नहीं है, धर्मा का मतलब यहाँ पे है नियम, कुछ लॉज, उन लॉज के बारे हैं बात कर रहा है जो फिजिकल नहीं है बट उनके हिसाब से सबकी लाइफ गवर्न होती है, हिंदूइजम तो नाम इसले पड़ गया क्योंकि यह दुनिया की सबसे पुरानी सब्विता से शुरू हुआ था, इंडस वैली सिविलाइजिशन, सिंदू खाटी सब्विता, जो की एक नदी के किनारे थी, जिसका नाम था सिंदू, सिंदू नदी, और क्योंकि यहाँ रहने वाले लोग हिमालिया और इंदू है कि अगर तुम दस हिंदों का खड़ा कर दोगे और उनसे पूछो हुए कि भाई तुम किस चीज में बिलीव करते हो, तो आपको दस अलग अलग जवाब मिलेगे, different for every person, क्यों क्योंकि कोई भी इसका एक single founder नहीं है, like other religions, इसमें कुछ लोग किसी चीज में मानते हैं, कु God कौन है, individual कौन है, और ये world क्या है, तो वो ऐसे है कि एक ब्रामन होता है, ब्रामन, इसको जाती वाला ब्रामन मत समझना, वो अलग है, वो कास्ट है, और ब्रह्मा भी मत समझना, creator, वो भी अलग है, B-R-A-H-M-A-N, एक ब्रामन होता है, all-pervading energy, जो सब कुछ है, वहीं से सुरुआत है, और वहीं से अन्थ है, वो ना कभी आया और ना कभी गया, वो हमेशा है, true reality of things, ये shapeless है, bodiless है, genderless है, colorless है, it cannot be described, it can only be experienced, तो ये है ब्रामन, परमातमन, अब इस ब्रामन की eternity को समझने के लिए एक शलोक है, संस्कृत में, इसका simple मतलब है, infinite has already existed, it will continue to exist, and from that infinite, even if infinite is taken out, it remains infinite, मतलब वो infinite है, अनंत है, उसमें से अगर infinite भी निकाल दोगे, तो भी वो infinite ही रहेगा, अनंत ही रहेगा, ये है ब्रामन, परमातमन, अब इस ब्रामन में से, इस परमातमन में से निकलते हैं, छोटे छोटे चोटे टुकडे, जिसे बोलते हैं आत्मन, जो आप में है, मुझ में है, पशुओं में है, पेड़ पोधों में है, उनमें परान है, life force energy है, pieces that comes out of ब्रामन, ये energy है, इस गल टुए, एमसिस को एर आइंस्टाइन ने जो बताया था, वही सेम चीज, अब ये आत्मन एंटर करता है माया में, माया मतलब प्रकरती, ब्रामन, source of creation है, और प्रकरती, प्रिमोडियल matter and activating energy है, यानि कि nature और creation itself, पुरुष प्रकरती, शिव शक्ती, cosmic father, cosmic mother, जगत पिता, जगत मता, masculine principle and feminine principle, पुरुष creation का source है, और प्रकरती खुद creation है, अब ब्रामन से प्रकरती निकली है, ब्रामन से माया निकली है, ब्रामन इंफनाइट है, माया भी इंफनाइट है, पुरुष इंफनाइट, प्रकरती भी इंफनाइट, ब इन्फानाइट प्रोसीड फ्रॉम दे इन्फानाइट अनन्त से ही अनन्त निकलता है और इट स्टिल रिमेंस इन्फानाइट तो ब्रामन इस इन्फानाइट यूनिवर्स इन्फानाइट अब यह उनिवर्स जो यह क्रियेट हो रखा है प्रीमोडियल मैटर यह माया है ब्रा इस बॉड़ी नहीं चल सकती without the आत्मन, आपने पढ़ाओगा, एनर्जी के नाइधर भी क्रेटेड नौर भी डिस्टॉइड, इट कन अनली कनवर्ट फॉम बन फॉर्म टू अनधर, यह वही आत्मन है, जब यह माया में या प्रकरती में एंटर करती है, तो यह matter acquire कर लेती है body acquire कर लेती है, आत्मन is surrounded by physical structure, called body, अब आत्मन अपने आपको reveal करती है consciousness के थुरू, चेतना के थुरू, और यह consciousness या चेतना interact करती है body के साथ, body interact करती है माया के साथ, प्रकरती के साथ, और यह interaction होता है तीन तरीकों से, या सात्विक गुनों से, या राजसी गुनों से, और य अच्छा सोचोगे, अच्छा करोगे तो positive करम जनरेट होगा, और भुरा करोगे, भुरा सोचोगे तो negative करम जनरेट होगा, अब यह जो आत्मन है, energy है, इसके लिए इस लोग है, जो गीता में क्रिशन ने बोला है, नैनम छिद्धनती शस्त्राणी, नैनम दहती पावकव, नचैनम कलद यंते आपो, नै सोशेती मारूत, ना शस्त्र आपको काट सकता है, ना अगनी आपको जला सकती है, ना जल आपको गीला कर सकता है, और ना ही हवा आपको सुखा सकती है, आत्मा अमर है, अजर है, सरवग्य है, सनातन है, जिस तरह से हम कपड़े बदलते हैं, मतलब इस rectangle के अंदर लिखा हुआ है, law of karma, मतलब आत्मा ने यहाँ पर एंटर किया, और उसका करम साइकल स्टार्ट हो गया, यहाँ से, यह आत्मा ने माया में एंटर किया, यहाँ पर जनम हुआ, बर्थ, disease, old age, death, बर्थ, disease, old age, death, यह चलता रहेगा, चलता रहेगा, बार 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 जनम होता रहेगा, बार बार मरते रहेंगे, बार बार जनम होता रहेगा, बार बार मरते रहेंगे, यह इसकी core philosophy है, अब जिस तरीके से facebook के server होते हैं, वो सब कुछ record करते हैं, कहां से आया, कितने बज़े आया, क्या click किया, क्या like किया, क्या comment किया, क्या like किया, य ये सारी चीजें जैसे वो record करता है, इसी तरीके से माया में invisible servers लगी होते हैं, जो हर चीज को note कर रहे हैं, cosmic registers में, आपका एक एक करम note होता है, registers में चड़ता जाता है, positive और negative का balance बनता चला जाता है, जब शरीर की मृत्यू होती है, उस समय आत्मा का जो भी विचार रहता है, और उसके करम कैसे थे, उसके हिसाब से अगला जनम decide होता है, अब देरा six categories जिसमें जनम होता है, और ये evolution के हिसाब से हुआ है, अब छे तरीके की reality हैं इस three dimensional world में, पहली है aquatic, सारे पाने वाले, दूसरी है insects and reptiles, रेंगने वाले छोटे कीडे मकोडे, तीसरी है plants, चोथी है animals, पांचमी है birds, और छटी है humans, अब सनातन धर्मा ये belief करता है, सनातन का मतलब है eternal, timeless, उसमें ये belief है कि जो humans हैं, सिर्फ वो ही करम generate करते हैं, क्योंकि जो कीडे मकोडे हैं, या फिर कुटा बिल्ली हैं, they are not aware of itself, वो सिर्फ instincts के हधार पे काम करते हैं, उनका करम generate नहीं होता है, उनका करम count नहीं होता है, तो negative करम generate करोगे, तो नीचे के जोनिया मिलेंगी, नीचे के realities मिलेंगी, और नीचे सिर्फ कोई करम generate नहीं हो सकता है, वहाँ सिर्फ करम भोग सकते हो, वहाँ कोई करम generate नहीं होता है, तो अभी तुम्हें human birth मिला है, तो तुमारे करम बहुत अच्छे थे, इसलिए तुम इंसान बने, क्योंकि सिर्फ humans के पास free will है, choice है, करम generate करने की, ये Hinduism के basic thoughts हैं, और प्रम्ह विश्णु में इस तो अभी तक आई भी नहीं, जो लोग सोचते हैं कि Hinduism उसका मतलब सिर्फ मंदिर जाना, पूजा करना है, भक्ती करना है, इसकी पीछे की science क्या है, उसको जानो, और ये सबसे पुराना religion होने के बावजूद भी आज तक इसी लिए खड़ा है, क्योंकि ये सनातन है, timeless है, इसको कोई मार नहीं सकता, कितनी भी कोशिश कर लो इसको मारने के फिर से उठके खड़ा हो जाएगा, क्योंकि ये तो सिर्फ एक विचार है, और यही एक reason है, कि ये आज तक भी जिन्दा है, बाकि कितने धरम आए और खतम हो गए, बट ये आज भी सबसे पुराना होने के बावजूद भी सो करोड़ लोगे से follow करते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, अब आत्मा के करम के हिसाब से अगला जनम मिलता है, तो अब जो human life मिली है, इसमें अच्छे करम कर लो, वरना नीचे जाओगे, अपना कार्मिक बैलन्स सुधार लो, और नीचे जाओगे तो किवल बुरे करम खतम होते जाएंगे, नए करम अन नहीं हो सकते, क्योंकि choices नहीं हैं, और अगर आत्मा के करम अच्छे हैं, तो आपको ये central philosophy समझ में आएगी, तो कुछ knowledge acquire करने के बाद, और कुछ scriptures पढ़ने के बाद, आपको ये समझ में आएगा, कि आप एक cycle में फस गए हैं, आपकी destiny कहां है, तब आप पूरी power लगाएंगे, ये साइकल से बाहर निकलने के लिए, और ultimately मोक्ष अटेन करने के लिए, और मोक्ष शिर्फ मरने के बाद अटेन नहीं होता है, मोक्ष यहां रहते रहते मिल जाता है, जब आप ये अच्छे करम और बुरे करमों से उपर उठ जाते हैं, निश्काम करम करने लग जाते हैं, तो आपको यहां रहते रहते मोक्ष मिल जाता है, आपको ये realization हो जाता है कि आप आत्मा है, और ये realization हो जाता है कि आत्मा ही परमात्मा है, अद्वैत विदानता के according, तत्वम असी, दैट दो आठ, मतलब आत्मन इस ब्रामन, आत्मा ही परमात्मा है, उसी का हिस्सा तो है, वही तो है, और मोक्ष अगर मिल गया तो आप वापस चले जाएंगे ब्रामन के पास, जहां से आप आए थे, परमात्मन के पास, which is the reality of all human beings, बट हर कोई इस चीज के लिए अवेर नहीं हो सकता, जो अवेर नहीं हो सकता, उनके लिए endless cycle of birth, death, birth, death चलता रहेगा, अब ये क्यों हो रहा है, बिकॉस दिस संसार, दिस वर्ल्ड इस एं माया, टेंपरेरी मेटेरियल रियालिटी, विच कन्फ्यूजिस आत्म, ये माया आत्मा को कन्फ्यूज कर देती है, और ये टेंपरेरी मेटेरियल रियालिटी है, ये सच्चाई नहीं है, माया का मतलब है that which is not, जो है नहीं और जो लोग इसे नहीं समझ पाते, वो राजसिक और तामसिक कर्मों में बंद जाते हैं, और अल्टीमेटली कोई मुक्ती नहीं मिलती होने, अब एक तरफ तो ये चल रहा है, दूसरी तरफ ये यूनिवर्स खुद से create होता है, nurture होता है और destroy होता है, इस हैस बिन डिसकवर्ट बै 21st century scientist, बिग बैंग, यूनिवर्स एक्सपेंशन और बिग क्रंच, 2-3 is to 2 is to 1 की है, कि जितना time कल्यूग को लगएगा, उससे 4 गुना सत्यूग का होगा, 3 गुना तरेता का होगा, और 2 गुना द्वापर का होगा, अब ये चक्रियां चल रही है, इन चक्रियों के अंदर आतमन की चक्रियां चल रही है, Life and Death की Life and Death, Life and Death, Life and Death तो दो चीज़ continuously इसके अंदर साथ की साथ चल रही है बड़ा यूगा साइकल चल रहा है, यूनिवर्स बन रहा है, बढ़ रहा है, बिगड़ रहा है और साथ की साथ माया के अंदर आतमन के साइकल चल रहे है एक और अच्छी information में आपको दे देता हूँ, कि 2012 में ये कलियूगा खतम हो चुका है और हम दुबारा से द्वापर, त्रेता और सत्यू की तरफ जा रहे हैं और जो ये time है, 2012 से 2032 का, ये awakening का time है जिसके अंदर इस planet के उपर consciousness के अंदर बहुत तगड़ा shift आ रहा है जिसकी वज़े से लोग awake हो रहे हैं और लोग realize कर पा रहे हैं कि वो actually में क्या है, आत्मन है सब आत्मन हैं, और सब एक हैं चाहे आप किसी भी धरम को मानने वाले हों, बट ultimately हम सब एक हैं यही एक reason है कि कभी भी Hinduism ने किसी को convert नहीं किया क्योंकि वो जानते थे convert क्या करना, सब एक ही तो है चाहे वो माने किसी भी चीज़ को, बट truth को change नहीं किया जा सकता वो एक ही है तो simply यह बोल रहा है कि आपकी life आपके करम पे depend करती है जैसे करम करोगे उसके हिसाब से आपको result मिल जाएंगे अब इस concept के similar terms पे एक movie बनी है जिसका नाम है matrix जिसने इस reality को ही question कर दिया कि real क्या है जिसके अंदर neo, जिसका मतलब है one, n-e-o, o-n-e Morpheus neo को यही समझा रहा है पूरी movie में कि तुम एक endless cycle के अंदर फस गए हो तुम matrix में फस गए हो, माया में फस गए हो जो humanly possible ही नहीं है जो या तो Krishna ने अपने time में की थी या राम ने अपने time में की थी और इस concept को समझने के बाद जब आप वो matrix movie देखेंगे तो आपको और clearly समझ में आएगा कि यह concept भी और वो movie भी तो एक Sanskrit में saying है Brahman Satya Jagat Mithya means Brahman is real and this world which you experience through your senses is just myth तूट जाएंगे और आप समझ जाओगे कि आपके अंदर ही है वो Brahman आपके अंदर ही है वो परमात्मन एहम ब्रहमास्मी जो सिखाया जाता है वो यही है कि तुम ही हो Brahman तुमारे अंदर ही है सब कुछ उसे कहां बाहर डून रहे बाहर नहीं मिलेगा वो अंदर ही मिलेगा तो इसकी समरी क्या है इसकी समरी है that you are a spiritual being having a temporary human experience here on earth मतलब आप a spiritual being है और temporarily इस धरती पे एक इनसानी रूप में अपने जीवन को जी रहे है आप किसी race के नहीं हो किसी देश के नहीं हो किसी भेश के नहीं हो you are just a part of that Brahman अब मैं चाहता हूँ कि आप हर किसी को जगाएं हर किसी के साथ इस वीडियो को share करें और आपको क्या लगता है इस वीडियो के बारे में और इस philosophy के बारे में प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं अगर किसी चीज़ पर आपको doubt है तो मैंने description में link दिये है आप उन पे जाके further research कर सकते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो please इसे like करें चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलें क्योंकि मैं similar type का content इस channel पे लाता रहूँगा और सोए होए लोगों को जगाता रहूँगा क्योंकि मैं लोगों कि अश्राइब कर दो सकते हैं आपको ऑाके बाहूँगा